बिसमिल्लायरह्मान रहीम, असलाम अलेकुम, वेलकम टू इंटेली लॉजिक्स, आज के इस लिक्षर में हम पढ़ेंगे कि Android अगर आप डिवेल्मेंट करना चाहते हैं, तो इसके लिए क्या प्री रिक्विजिट्स हैं, आपको पहले से किन चीजों का पता होना चाहिए तो बैसिकली Android की कोर्डिंग या डिवेल्मेंट में मेजर दो चीज़े हैं, एक इसमें है Java Programming Language और दूसरी चीज़ जो है, वो है XML, अगर आप चाहते हैं कि आप बहतर तरीके से Android डिवेल्मेंट कर सके तो इसके लिए आपको इन दो चीज़ों का इलम होना चाहिए, अगर आपको यह चीज़े पहले से नहीं पता है, तो फरस्ट आफ आफ आपको यह सीखनी है, उसके वाद आपने Android development की तरफ आना है, अधर वाईज आपको बहुत मुश्किलात का सामना करना पड़ेगा, तो फरस्ट आफ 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 वाट इस जावा, जावा क्या चीज़ है, यह object oriented programming होगी, अधर वाई, इस class के बगएर object oriented programming आप नहीं कर सकते हैं, इसके लावा फिर इसके objects होते हैं, एक concept है, inheritance का, यह इसका भी आपको पता होना चाहिए, abstraction के चीज़ है, आप abstract class किस तरह define करेंगे, abstract method के चीज़ है, method over writing के चीज़ है, फिर इसमें आपको polymorphism के concept का पता होना चाहिए, इसकी हुझे यह है कि हमारे पास android में बहुत ज्यादा built-in classes है, built-in interfaces हैं, और उनको फिर हम use करते हैं, और अपनी जो code है वो लिखते हैं, तो अगर आपको लिट से आपको inheritance का नहीं पता, तो फिर आपको यह android में मुश्किलात करनी पढ़ेंगी, for example, आपको होना चाहिए, कि हम जब class को inherit करते हैं, तो उसके लिए हम extends keyword यूज़ करते हैं, extends keyword यूज़ होता है, गर आप एक class को दूसरी class में inherit करना चाहते हैं, इसके लाव आप यह basically object to rent programming language के concepts हैं, तो इसका आपको पता होना चाहिए, इसके लाव आपको exception handling का पता होना चाहिए, कि exception handling के चीज़ है, basically exception handling में हम try catch और final blocks यूज़ करते हैं, तो इसका भी आपको idea होना चाहिए, कि exception handling के चीज़ है, और यह क्यों ज़रूरी है, इसके लाव आपको different listeners का पता होना चाहिए, जिस तरह आप अगर swings से वाकिफ हैं, तो उसमें मुक्तरिफ listeners हैं, basically वो भी क्या है, built-in interfaces interfaces हैं, interface है, built-in, जिस तरह के हैं, हमारे पास action listener है, action listener कभ यूज़ होता है, जब आप लेट से आपके पास एक button है, जे button है, और आप उस पे click करते हैं, और कोई event perform करना चाहते हैं, तो उसके लिए आप basically action listener जो interface है, उसको implement करते हैं, interface को आप implement करते हैं, so इन चीज़ों का पता आप को होना चाहिए, अगर आप android में development करना चाहते हैं, अब android में हमारे पास activities, service, broadcast, receivers, content, providers, यह हम Java की classes के through implement करते हैं, basically हमारे पास class होती है, और हम क्या करते हैं, इस activity को, जो के android के component है, इसको हम extend करते हैं, similarly service भी android के component है, broadcast receiver भी एक component है, content provider भी एक component है, और यह तमाम के तमाम जो है, Java के classes के through आप implement करते हैं, अपने application में, जावा के बाद जो दूसरी एहम चीज़ है, वो हमारे पास है, examl, examl क्या चीज़ है, examl stands for extensible markup language, यह basically एक markup language है, markup से मुरा दिया है, कि आप जब information को text के अंदर लिखते हैं, जिस दर आपने, को HTML का idea होगा, लेड़ से, यहां पर एक tag है, body, और similarly इसका closing tag भी होता है, तो इसके अंदर जब आप कुछ लिखते हैं, तो वो basically उसको आप markup कहते हैं, जब आप information या data को text के अंदर लिखते हैं, तो उसको हम examl कहते हैं, अब examl जो है, तो वो android में मुखतलिफ purposes के लिए use होता है, फर्स्ट अफ़ आप क्या करते हैं, जो mainly यहां पर examl use होगा, वो layout examl होगा, layout examl क्या होता है, उसमें आप user interface define करते हैं, examl को use करते हुए, examl की tags को use करते हुए, so जो primarily examl का का काम है android app developer में तो वो यह layout design के लिए आप use करते हैं, it holds all the UI components such as buttons, text views, radio buttons, checkbox, spinner, list views, views, मुख्तलिफ आपके पास components हैं, views हैं, view groups हैं, तो वो उसके तरूँ आप क्या करते हैं, layout को design करते हैं, let's say, मैं आपको यहां पर बताता हूँ, यह हमारे पास app है, और इसके आप resources में हैंगे, तो आपको यह layout नजारेंगे, so इस layout पे मैं यह आपके पास activity underscore main examl है, इसको मैं open करता हूँ, तो यह जो basically activity भी load हो रही है, यह जो design है, इसको थोड़ा से zoom करें, यह जो design है basically, तो यह बंदा है examl में, इसका design mode देख रहे हैं, अगर हम इसका text देखें, तो यह basically आपके पास कौन सी language है, यह हमारे पास examl language है, अब देख सकते हैं, यह basically क्या है, examl है, इसमें फिर हमारे पास इसके लिखने के अपने rules and regulations है, हमारे पास यह basically एक root tag है, इसको हम relative layout केते हैं, route और इस relative layout का फिर आपके पास closing tag भी होता है, similarly इसके अंदर फिर मजीद आपके पास tags हैं, जिस तरह button का tag है, तो यह button को define करता है, फिर इस button के मुक्तलिफ attributes हैं, वो attributes आप फिर इसके अंदर specify करते हैं, के button के width क्या है, height क्या है, और button के उपर जो text है, basically वो क्या है, तो यह हम सब कुछ जो है, examl में design करते हैं, और अच्छी purpose भी यह कि आप जो user interface हैं, वो examl में design करें, और जो business logic है, जो functionality है, वो फिर आप जो jawa है, उसके तुरू आप implement करते हैं, आप इसके preview भी देख सकते हैं, जिस तरह आप यहां पे देख रहे हैं, कि यह हमारे पास button है, तो basically design जो है, वो हम examl में करते हैं, user interface को design हम examl में करते हैं, अब जो इस button को आप click करते हैं, या touch करते हैं, तो इसके जो functionality है, जो काम आप इस button से लेना चाहते हैं, वो पिर आप Java की classes में define करते हैं, मुक्तलिफ event listeners होते हैं, उसके तरूब काम करते हैं, so examl का एक काम जो है, यहां पे android में वो user interface design करना है, इसके लावा हमारे पास एक manifest examl फाइल होती है, basically manifest examl में क्या होती है, इसमें जो हमारी application के मुक्तलिफ components होते हैं, वो हम यहां पे specify करते हैं, के components android में मुक्तलिफ components हो, मैं बाद में discuss करूँगा, लेकिन वो तमाम components जो हैं, तो हम manifest के अंदर define करते हैं, जिस तरह हमारे पास मुक्तलिफ packages के नाम होते हैं, activities होंगी, services होंगी, broadcast receivers होंगे, content providers होंगे, इसके लावा अगर आपकी app को कुछ permissions की जरूद है, internet permissions की जरूद है, या SMS permission की जरूद है, तो वो permissions भी आप manifest.examl में specify करते हैं, यह आप देख सकते हैं, यहाँ पे app के अंदर manifest लिका हुआ है, और मैं इसको double click करता हूँ, तो यह android manifest.examl की file है, तो यहाँ पे भी मुक्तलिफ tags हैं, यह basically manifest का root tag है, इसके अंदर application का tag है, तो इसमें आप application, application, मतलब उसका icon define कर सकते हैं, label define कर सकते हैं, support from right to left, theme या style क्या होगा application का, फिलाल इस app में एक activity है, तो वो activity आप यहाँ पे declare करते हैं, कि हमारे पास इस program में क्या है, एक main activity है, और वो launcher activity है, इसके लाव अगर आपको किसी permission की जरूद है, let's say internet की permission है, तो आप फिर यहाँ पे वो declare करते हैं, uses permission, और उसका नाम क्या है, android.permission.internet, तो basically इस file में क्या होती है, हमारी configurations होती है, हमारी application की settings होती है, अगर आप इसमें comment लिखना चाहते हैं, तो जिस तरह आप HTML में comment लिखते हैं, आप यहाँ पे भी comments लिख सकते हैं, configurations are stored here, और आपने इस comment को close कर दिया, तो XML इतनी tough नहीं है, आप इसको easily सीख सकते हैं, कहीं से भी आप इसके जो basics हैं, वो तो आप net पे सीख सकते हैं, अच्छा, manifest के बाद जो इसमें हमारे पास दूसरी चीज़ है, वो है strings.examl, इसमें आप मुक्तलिफ strings define कर सकते हैं, string erase define कर सकते हैं, और इसके through फिर आप मालब इसको मुक्तलिफ जिगों पर हम use करेंगे, इसके लावा एक styles.examl है, यह मैं आपको बताते हैं, यह कहां पर हैं, बेसिकलिए यह हमारे पास जो resources का package है, resources का folder है, तो इसमें हमारे पास यह values और values में आप देख सकते हैं, यह strings.examl हैं, तो इसमे string define है, app name और इसकी value क्या है, intel app है, यह हम देख सकते हैं, यह बेसिकलिए इस string का नाम app name है, और इसकी value जो है, वो intel app है, इसके लावा styles.examl आप देख सकते हैं, कि इसमें आप मुक्तलिफ styles जो है, यह define करते हैं, colors भी आप define कर सकते हैं, colors.examl में, इसके लावर diamonds, dimensions आप मुक्तलिफ specify कर सकते हैं, यहां पे, कि distance या margin या padding वगरे भी उसके लिए जो units हैं, वो भी आप यहां पे कर सकते हैं, एंचलिए हम अगले lecture में पढ़ेंगे, जब हम activity को discuss करेंगे, तो फिर हम यह मुक्तलिफ DPSP वगरे को discuss करेंगे. So, हमने आज देखा है कि अगर आप Android app development की तरफ आना चाते हैं, तो आपको किन चीज़ों का पता होना चाहिए? और एक्जेमेल में usually tags हैं, तो आप इन दोनों को सीखना है, तब ही आप Android development की तरफ सही मानों में आप काम कर सकते हैं. अगर आपको कोई question है तो currently comment section में वो जरूर mention करें, शुक्रिया.